पहली बार आदिवासी समाद से आई एक महिलाने संगर्षों के बाद महामहीम राष्ट्रपती के पदपर आसीन हो हम सब को अपने आशीश वचन दिये मैं उसके लिए सरवप्रतम उनका अभार व्यक्त करना चाहती हूँ और महामहीम राष्ट्रपती जी से कहना चाहती हूँ आपके माध्यम से कि वो ना सिर्फ आदिवासी समुदाय का ना सिर्फ महिलाओं का बलकि पूरे राष्ट्र का गौरव है मैं आज इस सदन में एक सांसद को सुन रही थी जिन्होंने अपने भाषन की शुरुवा थी इन शब्दों से की कि वो महामहीम राष्ट्रपती जी के अभी भाषन का विरोध करते हैं कही न कही मन में ये टीस थी कि महामहीम राष्ट्रपती जी किसी एक राजनीतिक दल से नहीं बलकि पूरे राष्ट्र के गौरव से गरिमा से संबंदित हैं तो जो राष्ट्र का सबसे उत्तम प्रतीक है उनका विरोध इस सदन में उनके भाषन का विरोध इस सदन में क्य प्रिश्ट को हम सब पढ़ें तो अम्रित काल में स्वरणिम शब्दों में भारत के भविश्य को उन्होंने उल्ले खित किया एक तरफ आत्मनिर्भरता की बात की और दूसरी और मानवियकार्यों की बात की और राश्ट्रपती जी ने अपने अभिभाशन में एक नागरिक होने के नाते विशेश मैं इस बात का गौरफ करती हूँ कि सुप्रीम कमांडर अफ आम फोसेज ने भारत में पहली बार भारतिय सेना के परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर अंदमान में जो 21 द्वीपों का नामकरण हुआ उसका उल्ले किया और अपना आन तरफ नाशनल वार मेमोरियल का उल्ले किया और दूसरी ओर उन्होंने हम सब को याद दिलाया कि हमारी नौसेना को अब छत्रपती शिवाजी महराज का दिया हुआ प्रतीक चिन्न मिला है जो अब उनकी ध्वजा पर लहराता है भारत की शान बढ़ाता है और महामाईम रा आपकी अनुमती से आभार व्यक्त करना चाहती हूँ राष्ट्रपती जी ने अपने अभी भाशन में एक श्लोक कहा था ग्रंथों का उल्लेक कर उन्होंने कहा कि अयम निजह परोवेती गणना लगुचेत साम अर्थात अपना ये है पराया ये ऐसी सोच होना उचित नही और राष्ट्रपती जी के इसी संकल्प, इसी चिंतन को चरितार्थ किया है मोधी सरकार ने इसलिए अमेठी की सांसद होने के नाते हमारे यशस्वी प्रधान सेवक का मैं आज विशेश आभार व्यक्त करती हूँ क्यूंकि अपने पराय की सोच से परेहट कर मेरे संसदिये छेत्र में माहमहीम राष्ट्रपती जी के अभी भाषन को अगर मैं अमेठी की दृष्टी से देखूं तो हमने क्या पाया क्यूंकि 50 वर्ष खोया बहुत मेरे संसदिये छेत्र ने आज सदन में एक सज्जन जिनको अमेठी ने मैजिक दिखाया और विधानसभा के चुनाओं में चार विधानसभा छेत्रों की सिक्योरिटी डिपॉजिट भी जब्त कराई ऐसे सज्जन ने हमारे प्रधान सेवक पर कटाक्ष किया लिकिन मैं अमेठी की ओर से आज इस बात का उलेक निश्चित रूप से करना चाहती हूं कि जब रूस के साथ भारत में शस्त्र की दिख्टी से नई तकनीक का संचार हो तो पाँच हजार करोड की लागत की असौल्ट राइफल की फैक्टरी अमेठी तब आई जब सांसत भारतिय जनता पाटी का नहीं था बलकि कॉंग्रेस पाटी का था राष्ट के सनरक्षन के लिए अपने पराय के अभेद ना कर ये उत्तम उधारन मेरे संसिदिये छेतर में प्रस्तुत करने के लिए मैं देश के प्रधान सेवा का आभार व्यक्त करती हूं महमाहीम राष्ट्रपती जी ने अपने अभीभाशन में नारी की प्रतिभा नारी के योगदान और राष्ट के भविश्य के निर्मान में नारी की भूमिका को उलेखित किया है आज इस सदन में हमारी एक वरिष्ट नेता है जो निश्चित रूप से महिलाओं की दृष्टी से महमाहीम राष्ट्रपती जी के अभीभाशन पर अपने विचार व्यक्त करेंगी लेकिन एक छोटा सा अपनी योड़ से मेरा प्रयास है कि सदन को मैं अवगत कराओं की ग्रामीन अंचल में महिलाओं जो सेल्फ हेल्प रूप के माध्ध्यम से अपने परिवार को आर्थिक रूप से सशक्त करती हैं उनका UPA के कारेकाल में और मोधी सरकार में क्या स्थान रहा हम सब इस बात को जानते हैं कि एक सदस्य ने यहां चुनाओं का उलेक किया कि एक चुनाओं से पहले एक बहुत ही प्रचलित इंटर्विव था जिसमें विमिन्स इंपावर्मेंट की बार बार बात हुई लेकिन वो शब्द धर्ती पर कितने फली बहुत होते हैं उसका मैं एक प्रमाण यहां देना चाहती हूँ 2009 से लेकर 2014 तक देश भर में सिरफ 19 लाक सेलफ हैल ग्रूप्स को भारत सरकार से सहायता मिलती थी मोधी सरकार में ये संख्या बढ़कर अब 81 लाक हो गई है 2009 से लेकर 2014 तक जो राशी इन सभी सेलफ हैल ग्रूप्स को दी गई हो लगभग 80 हजार करोड थी लेकिन मोधी सरकार में 2014 से लेकर 2022 तक ये राशी बढ़ा कर चार लाक तिरानवे हजार करोड रूप्या की देए मैं प्रधान सेवक जी का विशेश आभार व्यक्त करती हूं कि विमिन्स डेवलप्मेंट के मात्र नारे को ट्रांजिशन करके राश्ट का अगर उत्थान करना है तो उसमें एहम भूमिका नारी की होनी चाहिए मात्र इस एक सेलफल ग्रुप के आवंटन से ही आज वो प्रतिबिंबित होता है कि नारी और विशेश्टा ग्रामीन अंचल की महिला की प्रतिबापर देश के प्रधान सेवव को कितना नाज है और कितना विश्वास है मौधे स्वास्त मंत्री जी यहां उपस्थित हैं मैंने सदन में पहले भी कहा आज भी कहती हूँ हमारे समाज में ग्रामीन अंचल में गरीब तपके में महिला को अगर आप कभी पूछें साल 2014 से पहले कि क्या सारवजीनिक रूप से सर्विक्स कैंसर का और ब्रेस्ट कैंसर का कहीं भी उलेक होता था ग्रामीन अंचल और गरीब तबकी की महिला ये कहेगी कि इसका उल्लेक सामाजिक दृष्टिकोंड से नहों ऐसा नहीं था साधन उपलब्द नहीं थे गरीब महिला को इसलिए वो चर्चा में इस विशे को नहीं लाती थी कि आज भी हजारो सेकडो महिलाएं ऐसी हैं कि अगर बुखार भी आ जाए तो अपनी नहीं अपने परिवार की पहले चिंता करती है मैं आभार व्यक्त करती हूं देश के प्रधान सेवक का और अभिनंदन करती हूं स्वास्तमंत्री जी का कि आयुशमान भारत योजना के अंतरगत 31 करोड कैंसर की स्क्रीनिंग हुई जिसमें से लगभग 13 करोड से जादा देश की गरीब महिलाएं थी ऐसा नहीं था उस महिला को पता नहीं था कि BREAST का कैंसर हो तो उसे किस प्रकार की सुविधा चाहिए वो बोज नहीं बनना चाहती थी चर्चा नहीं करना चाहती थी तिल-तिल कर मरती थी आज आयुशमान भारत के माध्यम से उसे ये सुरक्षा का कवच दिया ये आत्मी और मानविय काम किया, इनी मानविय मूल्यों का उलेक महामहीम राष्ट्रपती जी के अभी भाशन में था चुंकी स्वास्तमंत्री यहां बैठे हैं, अध्यनशील है निशिकान जी का आज मैंने भाशन सुना, वो magic of numbers की बात कर रहे थे पचास लाग से लेकर 90 करोड की यात्रा का उलेक कर रहे थे, अब हम संसदिय छेत्र जो मुख्यता ग्रामीन है वहां से हैं, एक magic वहां भी हुआ और महादे आपकी अनुमती से, निशिकान जी ने आज कहा वो सब authenticate कर सकते हैं, कुछ कागज मैं भी लाई 1981 में एक foundation ने जो काफी विख्या थे अमेठी में, उन्होंने लगबख 40 एकर जमीन ली और वहां की सरकार से कहा, तब सरकार किसकी थी, जो इतिहास के विद्यार्थी हैं, वो भलीभाती जानते हैं, उसकी प्रती मेरे हाथ में हैं, वहां पर ये कहा गया कि आप जमीन दे दो 40 एकर हमें, और हम अमेठी की गरीब जनता के लिए एक medical college बना देंगे, अब 40 एकर जमीन का magic, 623 रुपे में 623 रुपे का रेंट, और, 623 रुपे का रेंट, 30 साल तक, 30 साल तक, अमेठी के गरीब नागरिकों को, ये बार-बार कहा गया, कि आपके लिए medical college खोल देंगे, लेकिन आज अगर कोई अमेठी गया है, तो जानेगा कि जिस धर्ती पर वो college खोलने की बात कर रहे थे, उस पर उस परिवार ने अपने लिए guest house बनाया, मैंने स्वास्त मंत्री जी का उल्ले किस लिए किया, कि अपना और पराये का भेद ना हूँ, भले ही एक परिवार अपने foundation के माध्यम से अस्पताल चलाता हो, अगर उनको भी आयुश्मान भारत में सेवा देनी है, उसका प्रतीक स्वास्त मंत्राले के माध्यम से, मोधी सरकार के माध्यम से मैंने अपने संतिधिये चेत्र में देखा, लेकिन महादे आज मेरे हाथ में एक रिपोर्ट और हो, जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी जन्पद अमेथी, उनसे संबद्दे, इसमें एक मरीज का उल्लेक है, जिसका नाम है नन्हेलाल मिश्रा, उस मरीज का दोश ये था, कि वो उस जगा गया जहां पर इस परिवार का स्वामित्व है, और अस्पताल चलता है, और ये कहा जाता है, अमेथी में उनके परिजनों ने विडियोग्राफिक एविडिन्स दिया, कि मरीज ने जाकर कहा, मैं आयुश्मान भारत से जुड़ा हू मोदी जी ने कहा है, पांच लाक रुपे में मेरा मुफ्त का इलाज होता है, आपका अस्पताल इसमें चिन्हित है, आप मेरा इलाज करिए, नन्यलाल मिश्रा को लोटा दिया गया, और कहा गया मोदी का कार्ड लाए हो, जाओ यहां, काश नन्यलाल मिश्रा आज इस सदन क को बता सकते कि गंभीर बिमारी में लोटाए जाने से कितनी परिशानी होती है लेकिन महदे ना उनकी आवाज इस सदन तक पहुचेगी ना सदन के बाहर तक पहुचेगी क्योंकि उनकी मृत्यू हो गई और यह रिपोर्ट है जो कहती है कि मरीज की बिमारी के नुरूप उनक का इलाज नहीं हो सका यह वो लोग ही जो आज नरेंद्र मोदी पर बैटकर इस सदन पर कटाक्ष कर रहे थे प्रहार कर रहे थे इन लोगों ने एक सज्जन को उस संसदिय छेत्र में जहां 50 साल इनका राज्रा आदमी को मरने दिया क्योंकि उसके पास आयुश्मान भारत क कार्ड था 623 रुपे प्रतिवर्ष 40 एकड़ जमीन पर आज भी विराजमान है लेकिन आभार व्यक्त करती हूँ देश के प्रधान सेवक का अमेठी को पहला मेडिकल कॉलेज 290 करोड से जादा की लागत पर अगर किसी ने दिया तो मानेविय मूल्यों का परिचे देते हुए नरेंद्र दामुदद्दास मूदी ने दिया यहां बहुत ठाके लगाए गए कि कोई यात्रा पे निकला था इसलिए उनको लोगों ने कहा कि भईया जमीन हमारी जा रही है मैं उनसे कहना चाहती हूँ अगर गरीब की इतनी चिंता है तो पहले समराट साइकल अदबुद्द दृष्यता मौद है सिरफ 1980 के दशक में हस्पताल के नाम से जहांसा नहीं दिया गया कहा गया आईए इन्वेस्ट कीजिए अपनी फैक्टरी खोलिये और फैक्टरी खुलवाई गया मुझ से ज़ादा अर्थ शास्त्री के ज्ञानी निशिकान जी इसलिए वो मैजिक बता पाएंगे कैसे हुआ कहा गया आईए फैक्टरी लगाईए फैक्टरी का शिला न्यास करने हम आएंगे फिता काटेंगे अचानक फैक्टरी वो बंद हो जाती है और जमीन फाउंडेशन को चली जाती है फैक्टरी की जमीन है ताकि वहाँ पर नया साधन इंडस्ट्रियल खड़ा हो सके कागज पर दस्तावेश पर चिन्निद है कि आप यहाँ पर सिर्फ कमर्शल अक्टिविटी कर सकते है लेकिन अचानक वो जमीन परिवर्तित हो जाती है परिवार के पास और वो परिवार उस जमीन को लेता है उनके फाउंडेशन में लिखा आप कमर्शल अक्टिविटी नहीं कर सकते इतने साल वो जमीन खाली नहीं करते वहाँ का किसान कोट जाता है इस परिवार के खिलाव कोट का आदेश लाता है और वो उस आदेश का हनन करते हैं आज भी उस जमीन पर बैठे हैं और इस सदन में आकर गरीबों की बात करते हैं कि यह एक और आज यहां पर यह नहीं सुरेजी वह समझ आ रहा है यह यह भी प्रती है महादे यह भी प्रती है महादे एक आधुनिक भारत के निर्मान के लिए जरूरी है कि हर गरीब तक मध्यमवर्ग्य परिवार तक सुविधा पहुंचे अब चूंकि राश्ट्रपती अभी भाषण में आधुनिक भारत के निर्मान की बात हुई है तो इसलिए महादे कहना जरूरी है कि प्रधान सेवक ने कहा कि सिर्फ चुनिंदा शहर नहीं बलकि आधुनिक तत्व प्रगती के हर गाउं हर जिले तक पहुंचे एक अचंबित करने वाला नजारा और है फुर्सत गंज नाम का है कहर को जहाँ पर सिर्फ परिवार से संबंदित अकैडिमी है जमीन है सरकार की लेकिन परिवार ने अपने नाम से बेटा और बेटी के नाम से होस्टल खोल दिया है यहाँ पर प्रधान मंत्री जी नेता जी सुभाज चंद्र बोस के नाम से इंफ्रस्ट्रक्चर बनाते हैं तो उन्हों ने उस पूरी अकाडमी के संचालन के लिए किसी हिंदुस्तानी को नहीं किसी विदेशी कमपनी पर विश्वास किया उस विदेशी कमपनी ने उस एरपोर्ट का क्या हश्र किया यहाँ पर उस रिपोर्ट में यह उल्ले कित है लेकिन आज इस एरपोर्ट का मैं उल्ले क्या इसलिए कर रही हूं महद है कि एक बार सदन में मैं बोल चुकी हूँ कि हमारे यहां तिलोई नाम की एक विधान सबा है वहाँ पर 30 साल से एक बसड़ा बना दो यह हमारी जनता जनारधन कहती रही बसड़ा भी पहली बार तब बना जब प्रदेश में योगी सरकार बनी देश में मोदी सरकार बनी और आज अमेठी के सांसद के नाते मैं आनंदित हूँ कि फुरसत गंज एरपोर्ट को अब उडान की स्कीम में सम्मिलित कर लिया गया है और अब अमेठी का साधारन नागरिक भी हवाई सेवा का इसमें फाइदा उठा सकता है इस बात से कोई इंकार नहीं कर सकता कि अमेठी की एक बार चर्चा होती थी और मैंने राष्ट्रपती जी के अभी भाषन का विशेश उल्लेक इसलिए भी किया महामहीम राष्ट्रपती जी एक बहुत ही गजीब सामान्य परिवार से है और इस सरकार की एक बहुत बड़ी मानविय उपलब्धी ये है कि पद्मपुरुसकार उनको जाता है जो धरातल पर काम करते हैं मानविय काम करते हैं राश्ट्र का नाम रौशन करते हैं बिना इसा पेक्षा कि उन्हें सम्मानित किया जाएगा जिसे सालों साल वी आईपी कॉंस्टिटुटिवन्सी कहा जाता था वहाँ परिवार से संबंदित नेताओं को तमगा जरूर मिलता था लेकिन अमेठी में पहली बार एक बेटी को स्पोर्ट्स में पद्मपुरुसकार अगर किसी ने दिया तो वो शोभा अमेठी की बढ़ाई हमारे प्रधान सेवक ने और वो आशिरवाद दिया महामाहीम राष्ट्रपती जी ने मैं सुधा उस बेटी की ओर से आज अभार व्यक्त करती हूँ महामाहीम राष्ट्रपती जी हाँ मैं माइनॉरिटीज की भी वो बात करना चाहते हैं मैं माइनॉरिटीज की भी महदे वैसे आपका आपका महदे निर्देश ये रहता है आपका ये निर्देश रहता है महदे की सिर्फ चैर जो उसको सुनूं और जो निजी वक्तव ये दे रहे हैं ताकि मैं भाशन अपना बंद कर दूं उनको ना सुनों तो मैं बताना चाहू कि मौद है महिला और माइनॉरिटी दोनों जो शायद इनको शरमसार कर दे हज की कली पॉलिसी देश में प्रस्तावित हुए और जब इनकी सरकार्थी जो इस वक्त चिला रहे हैं तब हज की एक-एक अप्लिकेशन के लिए पैसा लिया जाता था जो हज पे नहीं जा रहा उससे भी पैसा लिया जाता था और पहली बार फॉर्म के लिए पैसा गरीब मुसलमान को ना भरना पड़े ऐसी पॉलिसी मोदी सरकार लए पचास हजार रुपे हज की यात्रा उसमें कम खर्चा करना पड़ेगा गरीब को ये भी कदम मोदी सरकार ने उठाया और भारत की तिजोरी से पैसा निकाल कर ये नहीं किया अनुशासित प्रशासनिक धाचे के माध्यम से ये किया आज जिस लोन की ये बात करते हैं जब इनकी सरकार थे तो मात्र 100 करोड का लोन इन्हों ने दिया मोदी सरकार ने माईनोरिटी में 21,000 से ज़्यादा चात्रों को 280 करोड रुपिया से ज़्यादा पैसा दिया ये चलते रहे देश में माइनॉरिटीज को ये कहते हुए कि ये इनके हमदर्द है और आज जो मुझसे पूछते हैं जो आज मुझसे पूछते हैं कि आपने क्या किया महिला का अगर आप जेंडर बजट देखे महदे तो 2014 में जब इनकी सरकार थी और जो बजट अभी घोश हुआ है उस पूरे बजट में जेंडर बजट एक-एक मंत्राले में 130 प्रतिशत का इजाफा हुआ है जवाब दें कि जब इनकी सरकार थी तब इन्होंने महिला को केंद्र बिंदू बनाकर इस प्रकार का आवंटन क्यों नहीं किया मैं आज दिनकर जी को याद करती हूं र सबसे बड़ी जाच है व्रत का अंतिम मोल चुकाना संकल्प मोदी ने किया और इसलिए आज कीमत चुकाते हैं जब आप बिना किसी तथ्य के उन पर कटाक्ष करते हैं उन पर आरोप मड़ते हैं जिनोंने आज इस सदन में आरोप मढ़ा वो बताएं कि चालीस एकड़ क्यों देते हैं वो भूमी छोड़ते क्यों नहीं और सरकार को भूमी लोटाते क्यों नहीं जिनोंने आज इस सदन पर कटाक्षों की लहर गिना दी उनसे पूछती हूं समराट साइकल अमेठी के किसानों की जमीन आज भी क्यों उस खांदान ने हर्पी है लोटाते क्यों कोट और्डर के बावजूद लेकिन यह मात्र जमीनों की बात नहीं है मोहदे कुछ और तक्थे हैं जो इनको शरम सर करेंगे जहां 50 साल एक खांदान ने प्रतिनी धी बनकर इस देश की संविधानिक स्थानों पर कुर्शियों पर हक जताया उन लोगों का उन्होंने क्या मैं बताना चाहती हूं मा महीम राश्वपती जी ने अपने अभी भाशन में कहा कि प्रती दिन सरकार प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतरगत 11,000 घर बनाती है मैं कहना चाहती हूं कि अमेठी में महदे 93,000 घर हमारी सरकार ने बना कर दिये मतलब लगभग 4,000,000 लोग जहां 50 साल इन लोगों का राज रहा महदे आज मैं बताना चाहती हूं महा महीम राश्वपती जी ने अपने अभी भाशन में उल्ले किया कि 55,000 घर के कनेक्शन प्रती दिन दिये गए सरकार द्वारा अमेठी में 2,14,440 लोगों को जीवन में पहली बार गैस का कनेक्शन तब मिला जब मोदी की सरकार बने लिए यह जानना चाहते हैं क्यूं मैं अपने लोगों की बात करूं क्यूं ना करूं महा महीम राश्वपती जी ने उल्ले किया कि गरीब को मुसीबत के वक्त मुफ्त का राशन मोदी सरकार ने पहुँचाया इस वर्ष 2,00,000 करोड का व 305 किलो मीटर सड़के सिर्व मेरे एक जन्पद में बनी है महादे पांच गाओं का नाम सुना देती हूँ पचास साल में पांच गाओं तक अभी सड़क नहीं पहुँची थी जवाब देना पड़ेगा इन लोगों को जो बड़ी बड़ी डिंगे हाखते थे कि अपने ही स अंसदिये छेत्र में मैंने महादे सुना था हिंदी में दिया तले अंधेरा चोर की दड़ी में तिनका उल्टा चोर को तवाल को डांटे आज इन सारी हिंदी की जितने भी हमारी प्रावर्ब्स हैं उनका एक दर्शन मैंने यहां किया है उनको जवाब देना पड़ेगा पांच गाउं के नाम भी बता देती हूं जहां सडकी नहीं पहुंची कभी इसलिए महादे आज महमहिम राष्ट्रपती जी के अभी भाषन पर आभार मैं इसलिए व्यक्ति करती हूं कि देश में पहली बार आदिवासी समुदाय की एक बेटी को एक महिला को राष्ट्र क के सबसे उच्च संभिधानिक पद पर मात्र नरेंद्र भाए मोदी के प्रयासों से पहुंचाया गया इतना ही संतोष नहीं कर रही हूं मैं गौरफ करती हूं इस बात का कि अगर आप समुचित सरकार का आदिवासी छेतर के लिए बजट देखिए तो जब कॉंग्रेस की सरकार थी तो 19,000 करोड रुपया खर्चा करते थे पूरी सरकार को कहते थे और जब मोदी जी की सरकार बनी तो 88,000 करोड रुपया मात्र आदिवासी परिवारों के लिए हमारी सरकार ने वै किया क्योंकि मैंने दिनकर जी का उलेक किया तो आप तु वरिष्ट है मोहदे आप राष्ट कवी का कई बार कई भाशनों में उलेक भी कर चुके हैं उन्होंने कहा था कि सच है विपत्ती जब आती है कायर को ही दहलाती है वो कौन था जो कहता था विदेश से वैक्सीन लाओ वो कौन था जो कहता था हिंदुस्तान की वैक्सीन ना लगाओ और वो कौन था जिसने कहा कि विदेश पर नहीं अपने देश पर भरोसा करो वैक्सीन यहाँ बनाओ और हर हिंदुस्तानी को मुफ्त लगाओ उस शूर्मा का नाम हो भी इसलिए आज इतना ही कहती हूँ कि विगनों को गले लगाया काटों में रहा बनाया और इसलिए काटों में रहा बनाने के लिए और भारत के नवनिर्मान के संकल्प के साथ संकल्पित अमेठी को भी आशिरवाद देने के लिए मैं देश के प्रधान सेवक का आभार व्यक्त करती हूँ अभिनंदन करती हूँ और महमहीम राश्टपती जी को इस सदन के माध्यम से कहना चाहती हूँ कुना कि वो सिरफ महिलाओं का नहीं सिरफ आदिवासी परिवारों का नहीं बलकि राश्ट का गौरव हैं और अमरित काल में हमारे राश्ट में इसी प्रकार की महिला और सामाजिक परिस्थितियों से उत्थान करने वाली महिला का उलेक बार बार हमारे इतिहास में स्वर्णे मक्षरों में हो अम्रित काल में मेरी प्रभू से यही प्रार्थना है महामहिम राश्ट्रपती जी को बड़े गौरव के साथ चर्णों में शीष जुका के उनके अभी भाशन के लिए आभार व्यक्त करती हूं